दिग्रस शहर में इन दिनों अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई का दौर जारी है। नगर पालिका मुख्याधिकारी माधुरी मड़ावी ने हाल ही में जनता से जहां स्वयं अपना अतिक्रमण हटाने का आह्वान किया है, वहीं कई जगहों पर कुछ लोग अतिक्रमण की कार्रवाई से बचने के लिए नए नए जुगाड़ खोज रहे हैं। पेश है दिग्रस संवाददाता जुबैर खान की यह खास रिपोर्ट।
ये होलटेकपुरा का नगरेश्वर चौक है। इस चौक में ये जो मंदिर है वो नगरेश्वर का मंदिर है। इस मंदिर पर कभी शेड हुआ करता था जो अब यहाँ से गायब है। साथ ही मंदिर के पास नगरेश्वर चौक लिखा हुआ एक बोर्ड यानी फलक भी था, वो कहाँ गया पता नहीं। वैसे यह मंदिर काफी पुराना है। इस मंदिर से सटा जो सार्वजनिक रास्ता है वो सभी धर्म समुदायों के दृष्टिकोण से बेहद महत्वपूर्ण रास्ता है। इस रास्ते से होलटेकपुरा की ओर रामनवमी, मुहर्रम, गणेश विसर्जन, दुर्गा देवी विसर्जन, वारकरी, काकड़ आरती की रैलियां या जुलूस निकाले जाते हैं। बहरहाल इन दिनों नगर पालिका को सूचना दिए बगैर मंदिर से सटे इस रास्ते की दोनों बाजू किसी ने निजी तौर पर मजदूर लगाकर खुदाई कर दी। सूत्रों का कहना है कि शहर भर में इन दिनों अतिक्रमण की जो कार्रवाई जारी है उससे बचने के लिए अपनी अतिक्रमित जगह को सुरक्षित करने के लिए यह जुगत लगाई गई है ताकि अतिक्रमण हटाने के लिए कोई जेसीबी या अन्य वाहन यहां से आ न सके। बहरहाल नाली या रास्ता खोदने का कारण जो भी हो, नियमानुसार इस काम के लिए नगर पालिका के स्वास्थ्य विभाग को सूचित करना या संबंधित विभाग से अनुमति लेना जरूरी था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। गौरतलब है कि यहाँ जो मंदिर है उसका चबूतरा स्थानीय भाषा में जिसे ओटा कहा जाता है, वह ओटा और मंदिर के बैक साइड की सीढ़ियां भी तोड़ दी गई है। हालांकि सूत्रों ने बताया कि सन उन्नीस सौ बानवे और तिरानवे में नगर रचना के तहत मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए स्थानीय प्रशासन ने यह चबूतरा बनाया था। कहा जाता है कि तत्कालीन एसडीओ ने इस चबूतरे को सैंक्शन किया था, लेकिन बीते चार से छह माह पहले इस मंदिर की सीढ़ियां चबूतरा तोड़ दिया गया है और हाल फिलहाल में नाली में चोकअप का कारण सामने रखते हुए रास्ते और नाली को मनमाने तरीके से खोदा गया है, जबकि स्थानीय नागरिकों की माने तो इस हरकत को अंजाम देने वालों को अतिक्रमण की कार्रवाई का डर सता रहा है। खुद के अतिक्रमण की हकीकत को छुपाने के लिए नाली खोदने का जुगाड़ किया गया। ऐसे में इस मंदिर परिसर और सार्वजनिक रास्ते पर जारी मनमानी से तंग आकर परिसरवासियों ने मुख्याधिकारी माधुरी मड़ावी से इस मामले में ध्यान देने की मांग उठाई है।
परिसर वासियों का कहना है कि यहाँ जो मंदिर का शेड, चबूतरा और सीढ़ियां थी उसका पुनर्निर्माण किया जाए और इस रास्ते पर किए गए अन्य अवैध कब्जे और अतिक्रमण को भी तत्काल रूप से हटाया जाए। कुल मिलाकर बात यह है कि शहर भर में अतिक्रमण का जाल फैला हुआ है, फिर वो पिछड़े इलाके हो या सुशिक्षित लोगों के रिहायशी पौश इलाके हो, हर जगह पर अवैध कब्जे की होड़ मची हुई है और इसमें अमीर, गरीब, अनपढ़, गवार, पढ़े लिखे जाहिल सभी कमोबेश तौर पर शामिल है। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।